नमस्ते, वेलकम टू इंडियन लजीज फूड एंड आर्ट, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मुमफली की चिक्की की रेसिपी, कई लोग इसे गुर्बट्टी भी कहते हैं, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे मैंने दो कटूरी मुमफली ली है, अब हम इसे रोस्ट कर लेंगे, मुमफली रोस्ट हम बिल्कुल लो फ्लेम पर करेंगे, मुमफली को रोस्ट करने में 5-6 मिनट तक का समय लग जाता है, फिर हम उसके बाद गैस की फ्लेम अब आफ कर देंगे, और मुमफली को मैं थाली में निकाल लूँगी, फिर हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे जब यह थोड़ा ठंडा हो जाए तो हातों से इस तरह से प्रेस करके हमें इसका छिलका हटा देना है सारा छिलका हमें मुमफली का हटा देना है छिलका हटाने के बाद मुमफली इस तरह के दिखेगी फिर हम एक कटोरी लेंगे आप कोई से भी कटोरी ले सकते हैं कटोरी की हेल्प से हमें इस तरह से प्रेस करके मुमफली के दो टुकड़े करने हैं अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो इससे भी एक आसान तरीका है आप कोई से भी पॉलोथिन ले उसके अंदर डाल दे मुमफली को और उसे इस तरह से बांध ले गाट फिर हम इसके उपर बेलन से इसे प्रेस करेंगे बेलेंगे बेलन से जिसकी वज़ा से मुमफली के दो टुकड़े हो जाते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं अब हम गुड़ लेंगे जितना हमने मुमफली लिया है उतना ही हमें गुड़ लेना है दो कटोरी हमने मुमफली ली है तो दो कटोरी ही हम गुड़ की लेंगे यह मैंने पुराना गुड़ लिया है पुराने गुड उसे हम गुर्पट्टे बनाते हैं तो वो बिल्कुल चूकलेट की जैसी बनती है बिल्कुल चॉकलेट जयासा उसका रंग आता है गुर्पो हम कड़ाई में डाल देंगे और इसे हमें रहाए बीच में आप मीडियम फ्लेम थोड़ा सा कर सकते हैं नहीं तो हमें इसे लो फ् पीच में गुड़ को चेक करते रहेंगे कि गुड़ तयार हुआ है कि नहीं गुड़ पट्टी बनाने के लिए इसलिए हमें कटोरी में पानी लेना है उसके अंदर थोड़ी सी गुड़ डालनी है और फिर हम इस तरह से चेक करेंगे अभी आप देखेंगे यह बिल्कुल एक बार हम और गुड़ को चेक कर लेते हैं अभी यह थोड़ा सौफ्ट है हमें थोड़ा सा और क्रंची गुड़ चाहिए इसी तरह से हम चलातके भूनेंगे इसे और एक बार और में चेक कर लूँगी गुड़ आप देखेंगे बिल्कुल परफेक्ट बन गया है इसी त तरह से हमें गुड़ को बनाना है फिर हम इसके अंदर मूमफली डाल देंगे मूमफली डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चला कर मिक्स कर लेंगे फिर हम इसके अंदर एक चमच घी की डाल देंगे घी ऑप्शनल है घी से बहुत अच्छी शाइन आती है इसलिए घी हम इसके अंदर डालेंगे, घी डालने के बाद अच्छी तरह से चला कर मिक्स कर लेंगे, अब मैं गैस की फ्लेम उफ कर दूँगी, इसके बाद हम एक टेबल पर अच्छी तरह से घी लगा देंगे, आप किसी भी बोर्ट पर घी लगा सकते हैं, या फिर किसी भी थाली में घी लगा ले फिर उसके बाद उसके उपर हम यह जो हमने विश्रन बनाया है यह डाल देंगे यह हमें थोड़ा जल्दी करना होता है क्योंकि गुर्ड बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है इसलिए हमें यह फटा-फट करना है पर इसे बहुत ही जादा आप केर्फुली करें क्यों अप उस पे अच्छी तरह से घी लगा लें, फिर हम इसके ऊपर थोड़ा सा तिल डाल देंगे, तिल भी ऑप्षनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं, फिर हम इसे अच्छी तरह से बेलेंगे, अगर आपसे बेलन्सिन नहीं बेला जाए, तो इसके ऊपर एक पॉलो तिन डाल और फिर उसके उपर से बेले ये सबसे आसान तरीका है फिर हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में शेप देते रहेंगे और आप इसे जितना भी मोटा रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग इसे फिर हम बेलेंगे इस तरह से पन्नी लगा कर बेलने से ये बहुत ही आसान तरी जब हम इसे तोड़े तो आराम से निकल जाए फिर 10-15 मिनट बाद मैं इसे एक प्लेट में निकाल के रख दूंगी अगर आप थाली में बना रहे हैं तो उसी पे रहने दें इसे आदे घंटे के लिए इसे हम रूम टेमपरेचर में ही सेट होने के लिए रख देंगे आदे आप देखेंगे कि कितना जादा क्रिस्पी और क्रंची बना है आप इसी तरह से मुवफिली की चिक्की या गुड़ की पट्टी जिसे कहते हैं अपने घर पर बना सकते हैं वह भी बिल्कुल मार्किट जैसी क्रंची यह बिल्कुल भी तांतों में नहीं चिपकती आप इसी बनाएं